हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप लोग? इस वीडियो में आप आगे देखेंगे दोस्तों ज़फ़र हिलाली की फ्रस्ट्रेशन को। आपको पता होगा ओआईसी का समिट कुछ दिन पहले हुआ था, जिसमें पाकिस्तान सोचा था कि कश्मीर कश्मीर करके कुछ हासिल कर लेगा। हालांकि का पाकिस्तान को कुछ थोड़ा बहुत मिला है, लेकिन उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया का क्या रिएक्शन आया, चलिए वो देखते हैं दोस्तों। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं, फिर बात करते हैं वीडियो के बारे में।
ओआईसी के रेजोल्यूशन के बाद, इस डिक्लेरेशन के बाद, जिस तरह का हमने देखा कि रद्द-अमल भी आया उनकी जैसे एक्सटर्नल मिनिस्ट्री की तरफ से, तो आप समझते हैं ऐसा हुआ है?
जी देखिए, हिंदुस्तान का रवैया जो है वो हठधर्मी वाला रवैया है और वो समझते हैं कि इस किस्म की जो वर्बल स्टेटमेंट्स हैं वो ओआईसी के प्लेटफॉर्म से हों या यूएन की जो अपनी रिपोर्ट्स हैं उसके हवाले से हों, उसको हम डिसमिस कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
हिंदुस्तान इस बात पे मुसिर है कि जो भी उनका कश्मीर का मसला है वो उनका इंटरनल मामला है और उसके हवाले से वो किसी किस्म की जो एक्सटर्नल इंटरफेरेंस है they will not brook it. तो लेकिन ये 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 बात कहने के बावजूद मैं ये जरूर कहूंगा कि हिंदुस्तान के अंदर ये कंसर्न ये है कि अगर ओआईसी का प्लेटफॉर्म या उसकी मुस्तकबिल के इजलास कंसिस्टेंटली पाकिस्तान की हमायत में या कश्मीरियों की हमायत में या हिंदुस्तान के मुसलमानों की हमायत में वो बयानात आते हैं तो फिर उनके लिए थोड़ी बहुत तशवीश होगी।
हम्म।
लेकिन मेरे ख्याल के अंदर हिंदुस्तान ये समझता है कि जब तक उसके मुआशी मफादात जो हैं वो बढ़ते हुए उसके मुआशी मफादात जो हैं वो उन मुल्कों के साथ वाबस्ता है और उसकी वजह से वो they can use that as a leverage to put Pakistan stance on the back foot. तो मेरे ख्याल में हिंदुस्तान को, को ज्यादा परेशानी कोई लाहक नहीं होगी। ये हम ओआईसी के बयानात के ऊपर हम खुशी का इजहार तो कर देते हैं, लेकिन बट लेकिन उसकी जो जब तक मैंने कहा कि एक्शनेबल, जब तक कोई कंक्रीट स्टेप्स जो हैं वो ओआईसी के प्लेटफॉर्म से अनाउंस नहीं करेंगे हम, तो हिंदुस्तान के ऊपर जो प्रेशर जो है कम से कम मुझे बढ़ता हुआ नजर नहीं आएगा।
हम्म। हम्म।
वक्ती तौर पर उनका कंसर्न तो ये होगा कि ये इस किस्म की स्टेटमेंट आई है और वो इस बात पे थोड़े से नाला भी होंगे उन ओआईसी के ममालिक के साथ, लेकिन उसके अंदर जैसा कि मेरे दोनों जी जी और मेरे जैसे दोनों जी जी
सिंबलिज्म ज्यादा होगा। हाँ सिंबलिज्म ज्यादा होगा। अच्छा जी जी अच्छा मुझे इजाज़त दें ज़फ़र हिलाली साहब, ये जो अभी आसिफ दुरानी साहब ने इशारा किया कि जी क्योंकि पाकिस्तान की मईशत कमज़ोर है तो इसलिए हमारा सिफारती वज़न भी खुद ब खुद हल्का हो जाता है। इसके मुकाबले में हम देखते हैं कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात के जो माशी ताल्लुकात हैं भारत से वो बहुत ज़्यादा हैं। तो ये ये सिर्फ माशी मफादात का खेल है, क्योंकि कहा ही जाता है जी सिफारतकारी जो होती है वो असूलों के ताबे नहीं होती बल्कि कौमी मफादात के ताबे होती है। तो फिर ये असूल असूल की तो बात मतलब नहीं करनी चाहिए जहाँ पे जिसके मफादात हैं। जी
देखिए, सीधी सादी बात यह है कि उन्होंने हमें पीनलाइज किया है, उन्होंने हमें ह्यूमिलिएट किया है।
हम्म।
जब हमने जब हमने कहा तो उन्होंने कहा पैसे वापस दो, उन्होंने कहा क्रेडिट नहीं देते तुम्हें तेल के लिए। ये क्या बात है? ये what I mean they've gone out of their way.
हम्म।
वो बताना चाहते हैं कि तुम कौन होते हो हमारे साथ इस तरीके से सलूक रखने। ये कोई प्रॉपर ये डिप्लोमेसी विप्लोमेसी की बात नहीं है। इसका नाम क्या है जी? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, ये यूएन नहीं है, ये कोई मल्टीलैटरल बॉडी है, एक मल्टीलैटरल है, मगर it is uni as far as religion is concerned there is only one religion. उधर लोग मारे जा रहे हैं, कत्ल हो रहे हैं, जिस तरीके से उनको ये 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 एक स्टेटमेंट नहीं दे सकते हैं उस पर, और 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 फिर हमें सबक सिखा रहे हैं। और हमारे से फौज एक पूरा ब्रिगेड उधर रखा हुआ है उधर ऑस्टेंसिबली फॉर देयर प्रोटेक्शन। देखिए, ये ना कहें कि ये कुछ नहीं है और ऐसा ही होता रहता है, लेट्स बी दिस और ये और नॉट एट ऑल। ये एक बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है पाकिस्तानियों के लिए, बहुत बड़ा, कश्मीरियों के लिए भी बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है। और ये कहना कि ये कुछ नहीं है, इसको समझना चाहिए, नेशनल इंटरेस्ट डिक्टेट्स एवरीथिंग, क्या नेशनल इंटरेस्ट भाई? क्यों ये ऐसे फिर why have this meet, why have this body? ये क्या फायदा है इस बॉडी का? अब तक तो सबसे बड़े दोस्त दुश्मन मुसलमानों के मुसलमान खुद हैं, और ये खुद उस तरीके से एक्टिंग करते हैं। सबसे बड़े दोस्त को तो उन्होंने दुश्मन को दोस्त बना के और फलस फलस्तीनियों का क्या नहीं किया है इन्होंने। तो छोड़िए ये बातें, इससे चलता नहीं है मामला। ये क्या आप बताएं, I think you have to reflect the true feelings of your people. और हमारे लोग बड़े अपसेट हैं, अनसेटल्ड हैं, डिसअपॉइंटेड हैं, और जैसे मैंने आपको कहा है, ये दोस्ती पे एक धब्बा है जो कोई नहीं भूल सकता।
जो कोई नहीं भूल सकता। अच्छा, अब दुरानी साहब, जब जो बात है कि ये जो तनकीद ज़फ़र हिलाली साहब फरमा रहे हैं, ये बहुत अरसे से ओ आई सी पे जारी है, और एक ज़माना था हम तो सुना करते थे जब ये वाक़या नहीं भी हुआ था, अबू धाबी वाला वाक़े से पहले भी कहा करते थे जी ओ आई सी मतलब है देखने वाला, और कुछ मतलब है करना कराना नहीं, सिर्फ हम ओ आई सी करके रुक जाती ओ आई सी। एक तो ये तनकीद है। फिर दूसरा ज़ाहिर है कि जो पाकिस्तान या बर्रे सग़ीर के मुसलमान हैं वो अकली से ज़्यादा जज्बाती किस्म की वाबस्तगी रखते हैं इस्लामी दुनिया के साथ, और जब उनके वो जो ख्वाब हुए, उनके जज्बात जिस तरह से भी जिसका इजहार हो रहा है हिलाली साहब की गुफ्तगू से, वो कहते हैं टुकड़े टुकड़े होते हैं तो रद्द-अमल तो आता है। जी
देखिए, हिलाली साहब हमारे सीनियर हैं, उनके तो स्टाइल को तो हम जो है बड़ा जो है उनके मोतक़िद हैं और उनकी जो फ्रैंक टॉक है वो तो एक लेजेंड के तौर पे इस्तेमाल होता है।
हाँ दुरुस्त। हम्म
लेकिन बात यह है कि इतना जज्बाती भी होने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म
और मैं ये कहना चाहूँगा कि आप चाहे अगर ये कह भी दें ये तमाम, तो क्या आपका मसला हल हो गया?
हम्म
नहीं हुआ। दूसरा ये है कि ये जो आ, जिन ताल्लुकात का आप बात कर रहे हैं इंडिविजुअली जब ज़रूरत पड़ती है तो इन्होंने आपको हेल्प किया है। अब ऐसा भी नहीं है कि हेल्प नहीं किया है। अब वो भी अगर मैं चाहूँ तो गिनवा सकता हूँ। लेकिन उसके बाद ये भी है कि जब उनको ज़रूरत पड़ी आप ज़रा उनके शू में फिट होके देखिए तो वो क्या कहेंगे कि उनके साथ फिर पाकिस्तान ने क्या किया। तो हमें ये भी कहना चाहिए ना कि हमने उनके साथ क्या किया। वो कहते हैं अगर हमारे साथ देखो वो कबायली लोग अगर आप सऊदीया और यूएई और उनकी बात करते हैं तो कबायली जो मामलात हैं उसमें कबायली फिर उनकी तो फिर कीना परवरी जो है वो शुतुर शुतर, शुतुर की तरह होती है ऊँट वाली कीना परवरी तो इसलिए मैं तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये, ये डिप्लोमेसी के अंदर हिलाली साहब से बेहतर और कौन जान सकता है उनकी तो ये दूसरी तीसरी जो जनरेशन है।
हम्म। भूलते नहीं है। हम्म।
लेकिन आपने ये भी तो देखना है कि आप खुद क्या बेचते हैं। जरा ये तो आप देख लीजिए आपकी जो है आपका 4.5 मिलियन पाकिस्तानी वहाँ पे काम कर रहा है। आपका जो है तकरीबन 12 बिलियन डॉलर का रिमिटेंस जो है वो आपको भेज रहा है। ठीक है आउट ऑफ़ 20 बिलियन डॉलर।
और एंजॉय किया। दोस्तों आपको पता होगा कि पाकिस्तान कश्मीर के लिए पिछले सत्तर सालों से कश्मीर कश्मीर कर रहा है, हालांकि उसको मिलने वाला कुछ भी नहीं है, ये उसको भी पता है, लेकिन कश्मीर कश्मीर करना उसकी मजबूरी है। और ओआईसी के हर साल जो समिट होते हैं उसमें पाकिस्तान कोशिश करता है कि कश्मीर का मुद्दा किसी न किसी तरीके से उठा के मुस्लिम देश का सपोर्ट लिया जाए। हालांकि उसका कोई भी मुस्लिम देश सपोर्ट नहीं करता है, एक दो मुस्लिम देश छोड़ के, जैसे टर्की हो गया और कभी-कभी ईरान ने भी इस बार कश्मीर के बारे में कमेंट किया था। तो पाकिस्तान की यही हालत है कई समय से, और उसी को लेकर जफ़र हिलाली ने कमेंट किया। जफ़र हिलाली ने बोला है ओआईसी कुछ भी नहीं करेगा, ओआईसी इंडिया की गोद में बैठा है, इंडिया की ही बात सुनेगा, आपको ओआईसी से कुछ भी नहीं मिलने वाला है, ये एक कुछ भी नहीं कर सकता। ये पाकिस्तान को कुछ समय बाद इज़राइल को तस्लीम करने की बातें भी कहेगा, मतलब इज़राइल को एज अ कंट्री मानने को भी कहेगा। जफ़र हिलाली ने क्लियरली बोला है। यहाँ पर एक पैनलिस्ट ये भी बात कर रहा था कि पाकिस्तान और यूएई के जो ताल्लुकात हैं, मतलब जो रिश्ते हैं, वो भारत और यूएई के रिश्ते से काफ़ी ख़राब हैं। भारत और यूएई के रिश्ते और जो बिजनेस है वो बहुत बड़ा है। तो आप सोचे भी कि ओआईसी में अगर कुछ थोड़ा बहुत हो भी जाता है तो इसका आगे जाकर कुछ भी नहीं होने वाला है। सिग्निफिकेंस बस होगा पाकिस्तान को ये बताने के लिए कि हमने कश्मीर की आवाज़ ओआईसी में उठाई है, उसके बाद ये मुद्दा ख़त्म। ऐसा ही कुछ इस वीडियो में आपने देखा होगा। तो दोस्तों आपको पता होगा पाकिस्तान ने कुछ समय पहले ओआईसी को धमकी दी थी कि हम एक नया मुस्लिम ब्लॉक बनाएंगे जिसका लीडर टर्की होगा। टर्की आप पता होगा वो खलीफा पाकिस्तान अपने आप को समझता है, टर्की को खलीफा बनाएगा, पाकिस्तान उसकी मुस्लिम उम्मा का एक सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर पावर कंट्री बन जाएगा। इसमें एक, एक देश और उछल रहा था जिसके प्रेस, प्रेसिडेंट या पीएम मुझे पता नहीं है क्या, भूल गया मैं, महातिर मोहम्मद थे, जो अब शायद पीएम थे, जो अब शायद वो हट चुके हैं। और मलेशिया और भारत के रिश्ते भी उन्होंने काफ़ी ख़राब कर दिए थे। आपको याद होगा पॉम ऑयल का काफ़ी बॉयकाट हुआ था, जिसके बाद से वहाँ की अपोजिशन पार्टी ने महातिर मोहम्मद के खिलाफ काफ़ी प्रदर्शन किया था। तो मलेशिया, टर्की और पाकिस्तान एक अपना नया ग्रुप बनाने को सोच रहे थे, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान के साथ।